आप सुन रहे हैं urdu का पहला novel Mirat ul uroos, तहरीर Deputy Nazir Ahmad। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल का आइकन दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया।
बाब छठा। माँ से मोहम्मद आकिल के अलग होने की सलाह। राह में मोहम्मद आकिल रात की इन्हीं बातों को सोचता आया। घर में पहुंचा तो माँ ने देखा कि उसके चेहरे पर फ़िक्र मालूम होता है। समझा ज़रूर आज ससुराल में लड़ा। पूछा, मोहम्मद आकिल आखिर मेरे कहने पर अमल नहीं किया? मोहम्मद आकिल, अम्मा सच कहता हूँ, लड़ाई भड़ाई कुछ भी नहीं हुई। माँ, फिर सुस्त क्यों है? मोहम्मद आकिल, कुछ भी नहीं, सोता उठकर आया हूँ, इस सबब से शायद आपको मेरा चेहरा उदास मालूम होता होगा। माँ, लड़के होश में आ, क्या तुझको सोता उठकर कभी थोड़ा ही देखा है? सच बता क्या बात है? मोहम्मद आकिल ने आखिर मजबूर होकर रात का तमाम किस्सा माँ के रूबरू बयान किया। सुनते के साथ ही माँ को काटो तो बदन में लहू नहीं था, लेकिन औरत थी बड़ी दानिशमंद। कहने लगी कि हर चंद मेरी तमन्ना ये थी कि जब तक मेरे दम में दम है तुम सबको अपने कलेजे से लगाए रहूं और तुम दोनों भाई इत्तफाक से रहो, लेकिन मैं देखती हूँ तो सामान उल्टे ही उल्टे नज़र आते हैं। लो आज मैं तुमसे कहती हूँ कि ब्याह के बाद दूसरे महीने से मिजाजदार बहू का इरादा अलग घर करने का है। तुम जो दस रुपए महीने के महीने लाकर मुझको देते हो उनको निहायत नागवार होता है। आए दिन मैं तुम्हारी बीबी की सहेलियों से सुनती रहती हूँ कि बहू बिल्ली मारों के मोहल्ले में मकान लेंगी, जुल्फन को साथ ले जाएंगी। जब तक ये सब लड़कियां इकट्ठी बैठी रहती हैं यही मशवरा यही मस्कूर आपस में रहा करता है। मैंने तुम्हारी खलिया सास के मुंह पर एक मर्तबा ये बात भी रख दी थी कि मिजाजदार बहू को अगर हमारे साथ रहना नागवार है तो अपना खाना कपड़ा अलग कर लें, मगर रहें इसी घर में। फिर तुम्हारी सास से मालूम हुआ कि मिजाजदार बहू को ये भी मंजूर नहीं। आदमी ब्याह खुशी और आसाइश के वास्ते करता है। रोज़ की लड़ाई, आए दिन का झगड़ा निहायत बुरी बात है। अगर तुम्हारी बीबी को यही मंजूर है, अलग रहने से उनकी खुशी है तो बिस्मिल्लाह, हमको उज़र नहीं।
जहाँ रहो खुश रहो, आबाद रहो। खुदा ने एक मामता औलाद की हमारे पीछे लगा दी है, सो कभी तुम इधर को आ निकले, एक नज़र देख लिया, सब्र आ गया। घर के काम धंधे से कभी छुटकारा मिला, मैं आप चली गई तुमको देख आई। ये कहना था कि मोहम्मद आकिल का जी भर आया और बेअख्तियार रोना शुरू किया और समझा कि आज माँ से जुदाई होती है। माँ भी रोई। थोड़ी देर बाद आकिल ने कहा, मैं तो अलग नहीं रहूँगा, बीबी रहे या जाए। माँ ने कहा, अरे बेटा, ये भी कहीं होती है, अशराफों में कहीं बीबियां भी छूटती हैं, तुमको अपनी इमरान ही के साथ काटनी है। हमारा क्या है, कब्र में पाँव लटकाए बैठे हैं, आज मरे कल दूसरा दिन। मेरी सलाह मानो, जो वो कहें सो करो। हमने जिस दिन से तुम्हारा ब्याह किया उसी दिन से तुमको अलग समझा। ना तुम अनोखे बेटे, ना मैं अनोखी माँ। कौन बेटा सारी उम्र माँ के साथ रहा है? मोहम्मद आकिल ने अपने दोस्तों से भी सलाह पूछी। सब ने यही कहा कि रफ़ा फसाद बेहतर है और साथ रहने पर क्या मुनहसिर है, माँ से अलग रहो और उनकी खिदमत व इताअत करो। जब सब लोगों ने यही सलाह दी, मोहम्मद आकिल ने भी कहा, खैर अलग रह कर भी देख लो, अगर ये औरत संभल जाए और घर को घर समझे, बदमिजाजी, नाफरमानी, बदजुबानी छोड़ दे तो अलग रहना ऐब नहीं, गुनाह नहीं। यही ना कि खानादारी की फ़िक्र करना पड़ेगी और तंगी से गुजरेगी, सो दुनिया में रहकर फ़िक्र से किसी हालत में निजात नहीं। अब कुछ फ़िक्र नहीं तो ये हर रोज़ का फिसाद बजाय ख़ुद अजाब है और तंगी रिज़्क़ का अंदेशा भी बेजा है। जो मुक़द्दर में है बहरहाल पहुँचेगा। आदमी की सही और तदबीर को इसमें क्या दखल। ये सोचकर मोहम्मद आकिल ने अलग हो जाने का इरादा मुसम्मम कर लिया। इत्तफाक से उसी के मकान से मुत्तसिल एक मकान भी खाली था। एक रुपया माहवारी किराए पर ठहरा लिया, बल्कि सरकफली देकर सरखत भी लिख दिया, कुंजी ले ली और ससुराल कहला भेजा कि मकान करार पा गया है, अब आओ तो नए मकान में उठ चलें। और अपनी माँ से भी कह दिया कि यही तारकश वाला मकान ले लिया है। माँ ने जितना असबाब मिजाजदार बहू का था, कपड़ों के संदूक, बर्तन, फर्श, मसहरी, पलंग सब अलहदा कोठरी में रखवाया। शाम को मिजाजदार बहू भी आ पहुंची। सुबह को उठ माँ ने कोठरी खोल मोहम्मद आकिल से कहा, लो भाई अपनी चीज़ें दोनों मियाँ बीबी खूब देखभाल लो। मोहम्मद आकिल ने कहा, अम्मा तुम क्या कहती हो, कोई गैर जगह थी? माँ ने कहा, बेटा ये बात नहीं, ऐसा ना हो उठाने बिठाने में कोई चीज़ इधर उधर हो जाए। और मामा से कहा, अजमत तुम और हमसाई ये सब असबाब तारकश वाले घर में पहुंचा दो। Akbari की सहेलियां चुनिया, रहमत, जुल्फन, सलमती आ पहुंची और बात की बात में सारा असबाब उठाकर इधर से उधर ले गईं।
अगला बाब सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक कीजिए। शुक्रिया।